जहें दोस्तों मेरा नाम है अतुल आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बोर्ड इक्जाम के कुछ इंपोर्टेंट टॉपिक जो की बोर्ड इक्जाम में हर साल पूछे जाते हैं देखिए दोस्तों पहला टॉपिक क्या है उपमा अतुवा रूपक अलंकार की परिभासा उदा हरण सहित दीद लिखिए ये बोर्ड इक्जाम में हर साल पूछा जाता इस साल भी पूछा जाएगा उपमा अलंकार की परिभासा आप लोग देख लिजिए जहां किसी या व्यक्ति से समान गुर्धर्म के आधार पर तुलना की जाए तुलना की जाए या समानता बताई जाए वहां उपमा लंकार होता है उपमा लंकार में होता क्या है कि तुलना की जाते है या फिर समानता बताई जाती है देखिए आप लोगों को अच्छे समझ में आ ये ना राधा के चरण गुलाब के समान है उसके बाद अगला देखिए राम का मुख राम का मुख चंद्रमा के समान है यहाँ पर राम के मुख की समानता चंद्रमा से की गई है इसलिए यहाँ पर क्या है उपमा अलंकार है क्योंकि यहाँ पर समानता बताई गई है अगला क्या है अगला है हमारा रूपक अलंकार तो रूपक अलंकार में देखिए दोस्तों क्या होता है आप लोग इसको तयार कर लेना क्योंकि यह बोड एक्जाम के लिए अत्तिधिक कि समझ रहें आप लोग जहाँ अपमे में उत्मान का भेद रहित आरोब किया जाता आ वहां रूपक अलंकार होता है अच्छा आप लोग एक बात हां तो आप लोगों को यह तो पता होना चाहिہं कि उत्मे और उत्मान होता क्या है अगर आपको यही नहीं पता होगा तो आप सिर्फ इसको रट पाएंगी या आप इसको क्लियर दिमाग में नहीं बैठा पाएंगी इसलिए इसका अर्थ पता होना बहुत जरूरी है देखिए दोस्तो उपमे क्या होता है उपमे जो हमारा होता है उपमे वह होता है जिस वस् उसे उपमान कहते हैं, तो इनको आपको अर्थ पता होना बहुत जरूर है, क्योंकि हम ऐसे तो किवल इसको रट सकते हैं, इसको दिमाग में अगर हमारे बैट जाएगा तो हम कभी नहीं भूलेंगे, और रटेंगे तो आज रटेंगे, कल फिर भूल जाएगा, कोई मतलब न उदारा लिखा था, इसको ही याद करके मैं गया था, उसके बाद दूसरा उदारारान क्या है, चरन कमल बंदो हरी राई, चरन कमल बंदो हरी राई, आप ये दोनों परिभासा हैं, अगर आप याद कर लेते तो आपको बोड एक्जाम में दो नंबर फिक्स हो जाते हैं, दो नंबर आपके बोड एक्जाम में कोई नहीं रोख सकता है, दो नंबर का आता है अलंकार, अथवा करके दो अलंकार दिये रहते हैं, आपको जिसमें से एक अलंकार करना होता है, और आपके दो नंबर फिक्स हो जाते हैं, आप इसी तरह लिखिए, जैसे मैंने लिखा ह आपके दो नमबर एकदम पक्के हो जाएंगे अब हम आगे बात करेंगे रस के बारे में जी हाँ दोस्तों ये भी आपका दो नमबर का आता है रस भी जो आता है आपका दो नमबर का आता है अगर आप इसको भी कर लेते हैं तो आपको दो नमबर आपके क्लियर हो जाते हैं तो रस में देखिए क्या होता है हास अथवा करून रस हास अथवा करून रस को उदा हरण सहित इस्पस्ट कीजिए यह दो नंबर का आता हर साल बोर्ड एक्जाम में आता अगर आप इसको तयार कर लेते हैं तो आपके दो नंबर फिक्स हो जाते हैं ठीक है दोस्तों किसी व्यक्त के रूप आकार वेश भूसा आधि को देखकर हैदय में जो विनोध भाव उत्पन होता है हास वरस कहलाता है समझ रहे हैं आप लोग किसी व्यक्त को देखकर जाव में हसी आए हास वरस हास नामक भाव जब हैदय में उत्पन होता है न वही हास वरस होता है द हसे स्यू समाज निजी देखा आप लोग इसको याद कर लें बहुत सरल उधारन वैसे आप लोग एक बार पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा आपको कोई बहुत बड़ी बात नहीं है उसके बाद हम लोग बात करें कि करून रस की ये भी बहुत इंपॉर्टन हर साल बोड मे दुख जिसे कहते हैं हम लोग सोक नामक इस्थाई भाव जब विभाव अनुभाव और संचारी भाव से सन्योग करता है तब करून रस की उत्पत्ति होती है जी है दोस्तों आप समझ सकते हैं इसको देखिए फिर ते एक बार देख लीजे करून रस का इस्थाई भाव सो करता है तब करून रस की उत्पत्ति होती है आप लोगं इसको भी याद्व करते हैं तो आप लोगों को दो नमपर फिकस है दोस्तौकों कहीं नहीं जाएगा बोडिक्जम मेयं हर साल यह पूचा जाएगा अप लोग सोँखते होंगे कि यह पूंच जाए यह पूंचा जा स्वाध्यल के आपकी जादा दिक्कत नहीं पड़ेगे हैं क्योंकि मैंने इस उदाहरंँ को सेश किए। फनसा पटक रही थी सीज अंधी आज बना कर मुझको किया न्याय तुमने जग दीज ये बात उस समय की है जब स्रावान कुमार को तीर लग जाती है राजा दसरत ने स्रावान कुमार को जब तीर मार दिया था उस समय उनकी माताजी कहते हैं कहते हैं माली खोए भुजंग सी जननी फनसा पटक रही थी सीज उसी प्रकार अंधी आज बना कर मुझको किया न्याय तुमने जग दीज फनसा पटक रही थी स्रावान कुमार की माताजी पटक रही थी फनसा सीज क्योंकि जब उनके पुत्र को बान लग गया था तो उन्हो ने कहा अंधी आज बना कर मुझको किया न्याय तुमने जग दीज मतलब अंधी आज बना कर मुझको आपने न्याय कर दिया है भगवान क्योंकि अगर मैं मेरे आंकों से दिखाई पड़ता तो मैं अपने पुत्र को तीर लगते हुए नहीं देख सकती थी और मैं अपने पूत्र की म्रत तुन नहीं देख सकती थी इसलिए उन्होंने कहा अंधी आज बना कर मुझको किया न्याय तुमने जग दीज देखिए दोस्तों बहुत अच्छा उधाना उमीद है आप लोग इसको तयार कर लेते हैं और बोर्ड में आप लोग भी टॉप करिए जिससे आ आप लोग अच्छे मार्ग साचीव करके जाएं बोर्ड में टॉप करें जाएं दोस्तों नमस्कार साथियों मिलते हैं एक अगली वीडियो में फिर इसी तरह का कुछ नए टॉपिक लेकर आएंगे हम आपके लिए जाएं